ये मेरे हाथ में है एक लाक रुपिया ठीक है ये देख और दूसरे हाथ में है जंडा पाकिस्तान का तुझे क्या चाहिए जल्दी बता एक लाक ले लेता हूं जंडा तो वैसे भी कपड़े का है भही मुझे एक लाक रुपिया दे दो अच्छा मेरी बात सुनो ये पैसे ल डालें ये पैसे ले पैसे ले के जाए अब पकिस्तानी हो ना आग मेरे बात 중요 है और मेरी बात सुनों अगर पैसे लोगे झंडे डालना होगा अगर जंडा डालोगे पैस़ू को आग ना होगा पता क्या लेना है अरे भाई मुझे तो पैसे देदो मैं शोपेंगे लिए जा रहा हूं फिर जंडे को आग में डाल दो आग में डाल दो यह लो भाई मैं डालता नहीं हो इसको जा जा पागल हो गया क्या यह पैसे और जंडा आग के सामने लेकर क्यों खड़ा है मैं पागल नहीं हो गया एक बात बता अगर तुझे इन दोनों में से कोई चीज मिल जाए क्या लेगा तूं पैसे लेगा या जंडा लेगा हम तो पर्चम लेंगे भाई पर्चम लेंगे जी भाई तू क्या लेगा तूं तो जंडा लेंगे जा मैं पैसे लेंगे जाओ इतना और पैसे चाहिए तो ये पकेड भाई पैसे ये लो नहीं यार मुझसे भूल हो गई मैं भूल गया यारू अच्छा मेरी बात सोनना आप तुझे पर्चम चाहिए ना रे भाई मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है ये तो पैसे हाथ की मैल है मुझे जंडा लेना गाना ये पकेड घैवाई जंडा ले और घर मैं लगा दे जा जा चुक रहा भाई यह दोस्तों ये पैसे जो हैना ये काजळ है इस कागज के लिए हम लोग अपने जंडे पर्चम को आग में डाल रहे थे ये लोग वो हैं जो आग में डाल रहे थे ये मजबूर हैं जिनके घर में कुछ नहीं है महंगई इतनी है बिजली के बिल देख लें और महंगई देख लें इतनी महंगई है कोई पाकिस्तानी अपने पर्चम को कभी आग में नहीं डालेगा क्यूंके मजबूरीयां चोरियां करा रही है और बड़े-बड़े काम करा रही है हम लोगों को चाहिए एक दूसरे की मड़द करें और अपने पाकिस्तान को अपने वतन को सबसे उपर लेके जाना है तो इसमें हम सब मिलकर एक तुजरे का साथ दें और हम आगे जाएंगे बहुत ज्यादा ये पैसे जो है न ये कागाद हैं हमें सबसे ज्यादा आजीज हमारा पर्चान है